दोस्तों आज मैं आप लोगों को इस वीडियो में जानकारी देने वाला हूँ गदर टू और ओमाइगाड टू इन दिनों कितिनी की कमाई कर चुकी है तो अगर आप लोग भी जानना चाहते हैं तो वीडियो को लाइक कर दिजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन आल पर प्रेस कर सकते हैं दोस्तों जैसा कि मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ यारा अगस्त को गदर टू और ओमाइगाड टू रिलीज हुआ था हिंदी सिनिमा घरों में और पहले ही दिन ओपनिंग के साथ बहुत ही बढ़िया कमाई की थी गदर टू ने और उसके साथ में ओमाइगाड टू ने भी गदर टू फिल्म हिंदी सिनिमा घरों में बहुत ही बढ़िया रिस्पोंस रहा है हिंदी बॉक्स आफिस पर बहुत ही बढ़िया रिस्पोंस के साथ जो है कि 438 करोर रुपे की कमाई कर चुकी है गदर टू मूवी दोस्तों ओमाइगाड टू उसके साथ में रिलीज हुई थी यार अगस्त को जैसा कि यार अगस्त को गदर टू रिलीज हुआ था उसी साथ में ओमाइगाड टू फिल्म हिंदी सिनेमा घरों में रिलीज हुई थी औ बॉलिबोड इंडिस्टरी में एक इतियास बन चुका है गदर टू फिल्म एक इतियास बना चुकी है अपने फिल्म इंडिस्टरी में बहुत ही ज़्यादा कमाई कर चुकी है 438 करो रुपई नौए दिन कमाई कर चुकी है और उसके आगे कितना कमाएगी वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा और गदर्टू का इंतजार पड़े ही बेसबरी के साथ जो है कि इंडिया में था और इंडियन्स लोग बहुत ही ज़्यादा इसका वेट कर रहे थे और जैसे यह फिल्म आई चारो तरफ जो है कि सीनेमा गरों में हासफुल का बोर्ड अभी भी लगा हुआ है और बहुत ही बनिया रिस्पोंस कर रही है गदर्टू और ओमाइगाड की बात करने तो ओमाइगाड टू भी बनिया रिस्पोंस क्या गदर्टू के साथ में रिलीज होई थी इसलिए उसका भी रिस्पोंस थोड़ा बहुत कमाई कर चुकी है जैसा कि आप लोग जानते ही होंगे कि गदर टू 100 करोड के लागत में बनी थी फिल्म और ओ माई गाड टू वो भी 100 करोड से उपर की बनी थी और जैसा कि मा ने तो वो अपनी लागत निकाल चुकी है ओ माई गाड टू अभी तक अपना लागत जो है कि पुरा निकाल चुकी है और गदर टू लागत से भी जादा हो यानि 438 करोड बहुत होता है 100 करोड की लागत में बनी फिल्म गदर टू 438 करोड रुपे की कमाई कर चुकी है गदर टू फिल्म का रिकोड कोई भी मूवी नहीं तोड सकती है यहां तक कि मैं आप लोग बता देना चाता हूँ साउथ मूवी भी इसका रिकोड नहीं तोड पाएगी क्योंकि साउथ को भी बहुत ही पीछे कर दिया है गदर टू फिल्म ने और अभी भी जो है कि सीनेमे में लगातार जो है कि यह फिल्म चल रहे है और आने वाले समय में लगता है कि बहुत ही ज़्यादा चल चुकी होगी सनी देवल जी जब यह फिल्म रिलिज हुआ था तो सनी देवल जी बहुत ही ज़्यादा एक्साइटेट थे बहुत ही ज्यादा मतलब एक इंटर्विव में बोले थे कि ना मैं हस रहा हूं ना मैं रो रहा हूं और मेरे पापा जी मुझे पूछे तो उनसे मैं बताया कि मैंने दारू नहीं पी है और मैं हसे जा रहा था और रो जा रहा था तो ठीक उसी प्रकार इंटर्विव में बोल और नए ही जान के साथ या फिल्म आगे कितना कमाई करेगी वो तो आने वाला वक्त ही बताएगा दोस्तों अगर हमारे जानकारी और हमारा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करके हमारे चैनल को आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हैं धन्यव कर दो